हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे गिनती। गिनती क्या होती है? बच्चों, आप भी हिंदी की गिनती समझें और उसे लिखने का प्रयास करें। हमारे सामने चित्र दिए गए हैं और अंग्रेजी की गिनती और हिंदी की गिनती और शब्द, हिंदी शब्द की गिनती भी हमें दी गई है। आइए उसे पढ़कर समझते हैं। अंग्रेजी की गिनती वन, हिंदी की एक और हिंदी में शब्द लिखते हैं एक और चित्र के माध्यम से आपको दिख ही रहा होगा, एक मछली यानी एक। दूसरी ही गिनती है दो और हिंदी में क्या लिखते हैं दो को? इस तरह लिखा जाता है। तो दो शब्द, दो द और उसमें ओ की मात्रा तो बन गया दो। अब आती है तीन और अंग्रेजी में क्या कहते हैं इसको? थ्री। हिंदी में इस तरह थ्री लिखा जाता है और शब्द में तीन, त उसमें बड़ी की मात्रा और नौ, तीन। अगला है चार और अंग्रेजी में बोलते हैं फोर और हिंदी में इस तरह लिखा जाता है और शब्द में चार, च, आ की मात्रा और र। अगला आता है फाइव यानी पाँच और इस तरह हिंदी में लिखा जाता है पाँच, प, आ की मात्रा ऊपर चंद्र बिंदु और च, पाँच। छ और अंग्रेजी में बोलते हैं सिक्स और इसको कैसे लिखते हैं? छ ह, छह। सात यानी सेवन अंग्रेजी में और इसको कैसे लिखा जाता है? सात, स, आ की मात्रा और त, सात। आठ और अंग्रेजी में बोलते हैं एट। इसको शब्दों में कैसे लिखेंगे? अ, अ में आ की मात्रा आ और ठ, आठ। अब आता है नौ और इंग्लिश में नाइन, नौ, नौ, नौ में औ की मात्रा बन गया नौ और दस यानी टेन इंग्लिश में। दस, दस को कैसे लिखेंगे शब्दों में? दस, दस। तो बच्चों, हमने आज गिनती समझी और उसे हिंदी, अंग्रेजी और शब्दों में कैसे लिखा जाता है ये जाने हम। उम्मीद करती हूँ आप भी समझ गए होंगे। अब आप इसका अभ्यास कार्य घर पर स्वयं कीजिए।